नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर Khoj Khabar कार्यक्रम। आज पूरे देश में एक बार फिर आरक्षण को लेकर बहुत सघन गहन चर्चा है। इसकी वजह है सुप्रीम कोर्ट का फैसला। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया और कहा कि देश के संविधान में जो 103वां संशोधन था वह सही था। पाँच जजों की बेंच थी, तीन दो का फैसला आया है और इस फैसले के बाद जो 10 फीसदी का आरक्षण दिया गया था, जो दबंग जातियाँ, अपर कास्ट जातियाँ, ऊँची जातियाँ जिन्हें कहा जाता है, उनमें जो आर्थिक रूप से पिछड़े हुए लोग हैं उनको जो 10 फीसदी का आरक्षण था उसके हक में इस कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने फैसला दिया है। और एक बार फिर इस फैसले के मद्देनजर आरक्षण पर बहुत गहन चर्चा शुरू हो गई है। पक्ष विपक्ष में तर्क आ रहे हैं और गंभीर चिंता भी व्यक्त की जा रही है आरक्षण को लेकर। उसकी बहुत ठोस वजहें हैं जिन वजहों पे हम आज चर्चा करने जा रहे हैं। आइए दोस्तों देखते हैं कि इस फैसले को लेकर इतना हंगामा क्यों है, ऐसा क्या कहा इस बेंच ने, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है ये, इस बेंच ने जो कहा उससे क्या-क्या इंप्लीकेशंस, उसके क्या असर दिखाई देते हैं। तीन दो का फैसला है, यानी तीन जज पक्ष में, दो जज विरोध में। पाँच जज जो हैं वे बहुत सीनियर मोस्ट जज हैं। Chief justice of India U U Lalit, justice Dinesh Maheshwari, justice J B Pardiwala, justice Bela M Trivedi और रविंद्र भट्ट। इन तमाम लोगों के सामने जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बनाई गई थी उसमें इस पर चर्चा करनी थी, इस पर फैसला करना था कि जो दस फीसदी का आरक्षण सरकारी शैक्षणिक संस्थानों और नौकरियों में अपर कास्ट के लोगों को, उसमें जो आर्थिक रूप से पिछड़े हुए लोग हैं उनको दिया गया है, उसकी वैधानिकता क्या है, क्या ये संविधान मत है कि नहीं। और दो जज जिन्होंने विरोध में मत दिया वे सीनियर मोस्ट जज हैं। Chief justice of India U U Lalit ने विरोध में मत दिया। लेकिन जो हंगामा है, हंगामा इस बात पर है कि जिस तरह से इस रिजर्वेशन के साथ-साथ बाकी आरक्षण पे जो चर्चा हुई, उसकी जो रीडिंग्स हैं वह परेशान कर रही हैं समाज के बड़े पैमाने पर। जो वंचित समुदाय है उसको, जो आरक्षण के लिए लंबा संघर्ष कर रहा है उसको। यहां पर ध्यान दीजिए कि जिस तरह से आरक्षण के खिलाफ बातें हुई। यहाँ पर साफ-साफ कहा गया कि आज़ादी के 75 साल हो गए हैं और अभी भी दलितों आदिवासियों को आरक्षण चाहिए क्योंकि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, यह बात सही नहीं है। साथ ही साथ ऑब्जर्वेशन यह भी कहा गया कि आज की तारीख में हमें आरक्षण पर पुनर्विचार की जरूरत है। अब आप देखिए कि जस्टिस त्रिवेदी और जस्टिस पारदीवाला तकरीबन एक ही स्टैंड ले रहे हैं और वे कह रहे हैं कि जिन लोगों को फायदा मिल गया है उन्हें इस सूची से बाहर निकालना चाहिए ताकि बाकी लोगों को लाभ मिल सके। साथ ही आरक्षण की एक बड़ी बहस को दोबारा छेड़ने की कोशिश की गई है। यहां पर ये जज कहते हैं कि आरक्षण अनिश्चित समय तक के लिए नहीं है, इससे कुछ लोगों के हित सकते हैं। यानी एक बात बहुत साफ है कि EWS के बहाने आरक्षण पे जो बड़ी बहस खोली गई है, इसके दूसरे ढंग के असर पड़ेंगे और वह असर बहुत साफ सुनाई और दिखाई दे रहे हैं। जिस तरह से तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने साफ-साफ इस फैसले को तमाम वंचित समाज के लिए दुर्भाग्यपूर्ण बताया है, उन्होंने कहा है कि आर्थिक रूप से कमजोर तबके के लिए 10% आरक्षण पर जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है यह दुर्भाग्यपूर्ण है। स्टालिन यह कहते हैं कि सामाजिक न्याय के लिए जो इतना लंबा संघर्ष चला उस पर यह फैसला धक्का लगाता है। इस फैसले की तीखी आलोचना हो रही है। कांग्रेस नेता और दलितों के हक में बेहद मुखर रहने वाले पूर्व सांसद डॉक्टर उदित राज भी इसमें बहुत अहम सवाल उठा रहे हैं। हमने उनसे बात की, आइए देखते हैं उदित राज क्या कह रहे हैं। अ, नमस्कार उदित राज जी, अ, न्यूज़ क्लिक में आपका बहुत बहुत स्वागत है, शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए। अ, जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है EWS में, उसे लेकर बहुत बड़े पैमाने पर चिंताएं व्यक्त की जा रही हैं। आपका क्या ऑब्जर्वेशन है सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले पर?
जो इंदिरा साहनी का जजमेंट था नाइन जजेस बेंच का था और नाइन जजेस बेंच ने एक सीलिंग लगाई थी कि पचास प्रतिशत से ज़्यादा रिजर्वेशन नहीं हो सकता।
हम सब मिलके देश के अंदर जो चल रहा है उसको कैसे खत्म किया जाए, उसके ऊपर विचार करने की हमें सब जरूरत है।
ये the by principle of equality.
और अपने परिवार में भी हम इस चीज़ की चर्चा करने की जरूरत है।
और फाइव फाइव जजेस की बेंच ने नौ जजेस बेंच के फैसले को ओवरटर्न कर दिया।
साथियों, देश के अंदर जो चल रहा है तो देश में
इसलिए कर दिया कि ये सवर्णों को रिजर्वेशन देने की बात है।
एक ही राजनीति चल रही है, जातिवाद, वो हमें समझना चाहिए।
मैं सवर्णों को रिजर्वेशन देने के विरोध में नहीं हूँ, लेकिन जब S C S T O B C का रिजर्वेशन आता है, चाहे छत्तीसगढ़ या और तमिलनाडु में, जब पचास परसेंट की सीमा टूटती है, लांघती है, तो सुप्रीम कोर्ट हमेशा इंदिरा साहनी जजमेंट का हवाला देते हुए कि नौ जजेस का बेंच है, और सुप्रीम को आरक्षण किसी भी स्थिति में पचास प्रतिशत से ज़्यादा नहीं जा सकता।
और इतनी घटिया राजनीति चल रही है कि आपका हर्ष और हकूक अगर हम लोग पर्दे में रहे वाले जो तो आपको गालियां दे दे के रोएगा अगर इसको आज हमें बाखूबी इसको समझना पड़ेगा। हमारे जो देश में आज प्रधानमंत्री है, उनके घड़ियाल भाषण, घड़ियाल आंसू और घड़ियाल एक काम हमको कोई भी बता दे कि उसने काम किया है।
आज वो सीमा टूट गई। तो एक बात है कि जब सवर्णों को रिजर्वेशन देने की बात आई तो इंदिरा साहनी जजमेंट का में जो एम्बार्गो लगाया था, सीलिंग लगाई थी, वो टूट गई और
हम लोग जानते हैं जब बचपन में जब पढ़ते थे तो स्कूल में पहले हम, हमें मालूम है हम टाट लेके जाया करते थे।
जी।
वो जजमेंट कहाँ गया? तो ये सवर्ण मानसिकता को दर्शाता है और इत्तेफाक कहें, प्रयोग कहें, संयोग कहें कि पांचों जजेस सवर्ण समाज के लोग हैं।
हम जब पढ़ते थे तो उसके बाद में वो टाट लेके जाते थे, हमारे टाट ले जाते थे, ज़्यादा छूट गया, मैट बिछने लगे, तो वो तरक्की थी। वो ऐसा नहीं था कि तरक्की नहीं थी, बहुत बड़ी तरक्की थी उस जमाने में।
जी।
और एक टाइम में मोदी जी ने भी विरोध किया था।
हम लोग पेड़ के नीचे बैठते थे, छप्पर में आज बैठने लगे, तो वो भी एक तरक्की थी।
एक सिक्सटीन फोर में भी इसका पूरा विरोध है, किसी भी हालत में फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा नहीं जा सकता है।
आज हम लोग
लेकिन आज फिफ्टी परसेंट की सीमा टूटी।
इस टाइम पे थोड़ा चद्दर वाले वो टीन वाले वो आने लगे, छत आने लगा, तो वो भी एक तरक्की थी।
मैं उन जज, उस मानसिकता की बात आज कर रहा हूँ।
लेंटर डलने लगे, वो भी एक तरक्की थी।
जब S C S T O B C का मामला आता है तब तमाम if and बेट और तीस साल से लगातार जितने मैटर आए हैं बढ़ाने के, वहाँ पर if and bet लगता रहा कि इंदिरा साहनी का जो जजमेंट है, नौ जजेस का बेंच का जजमेंट है, पचास प्रतिशत से आरक्षण आगे जा नहीं सकता, आज चला गया, इसका कोई जवाब नहीं है।
और इसमें एमसीडी की टाइलें लेके शौचालय में जो टाइलें लगती है वो भी अच्छी लगती है। वो चिपका के आपसे ताले लगवा दिया कि ये काम था। लोगों के रोजगार छीन लिए गए और लोगों के बच्चे जो है आज जो अच्छे स्कूल में पढ़ते थे, आज जो सरकारी स्कूल में पढ़ रहे हैं, क्या वो तरक्की है? क्या वो ये कह सकता है कि हमारे स्कूल में बच्चे पढ़ रहे हैं, वो शिक्षा हमारा बढ़ गया है, उसकी बढ़ोतरी हुई है।
तो ये
एक चीज आपने भी विरोध के स्वर उठाए हैं और तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने भी विरोध का स्वर उठाया है और इसे बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण फैसला बताया है।
हमें ये
उन्होंने तो ये भी कहा है कि जो सामाजिक न्याय की लड़ाई चल रही है सदी से, उस लड़ाई को धक्का लगा है।
हमें मजबूत करना है।
अब उनका स्टैंड हो सकता है, करेक्ट हो सकता है, लेकिन मेरा यह कहना है कि जब हम लोग तीस साल से, पच्चीस साल से तो रिजर्वेशन की लड़ाई मैं ही लड़ रहा हूँ, जब हम हमारे तमाम मैटर जाते हैं तो हवाला दिया जाता है पचास परसेंट की सीमा का, आज वो कहाँ गया,
आपके लिए, आपके लिए उदित राज जी अपनी नौकरी छोड़, आपके लिए उदित राज जी आप अपना आ, एक एमपी पद छोड़ के जो आपकी बात नहीं सुनी गई आपके हित के लिए, वो आपके बीच में उन्होंने लेबर विंग का, लेबरों के
हम्म।
वो सवाल, उसका जवाब नहीं।
लिए आज पूरे देश में लड़ाई लड़
हाँ, मैं आपका ध्यान, मैं आपका ध्यान
मैं सवर्ण मानसिकता,
उसके लिए नहीं, के लिए,
इस जो फैसला आया है कि जो बार एंड बेंच ने कुछ डिटेल्स जो शेयर किए हैं उसकी ओर दिलाना चाहूंगी कि इसमें जो तीन जज हैं जिन्होंने पक्ष में फैसला दिया, उनमें से दो जज ने रिजर्वेशन पर पुनर्विचार की बात कही, काफी मजबूती से कहा है कि 75 साल हो गए हैं। त्रिवेदी जो महिला जज हैं सुप्रीम कोर्ट की, उन्होंने कहा कि 75 साल हो गए हैं आजादी के और रीथिंक की जरूरत है रिजर्वेशन पे।
आपके काम के लिए तो रात और दिन काम कर रहे हैं।
रिजर्वेशन को और बढ़ाने की ज़रूरत है, रीथिंक की ज़रूरत नहीं है।
हमें ऐसे लीडर को आगे लाना चाहिए। S C S T OBC का लीडर है, हमें समझना चाहिए कि हमारा लीडर कौन होना चाहिए।
government of India में करीब सौ सेक्रेटरी है, उसमें से एक दो भी पचासी परसेंट वाले अर्थात S C S T O B C वाले नहीं हैं।
हमें समझना चाहिए, ये नहीं कि किसी ने हमें भीख देने का वादा कर दिया, हम अपना कटोरा लेके उसके पीछे भाग लिए, सब देश को भिखारी बना दिया।
पहले पूरा भर दिया जाए तब विचार किया जाए।
अच्छे पढ़े।
इसी क्रम में हमने बात की देश की जानी मानी दलित एक्टिविस्ट बीना पल्लिकल से, जो एनसीडीएचआर की प्रमुख हैं और जो खुलकर साफ-साफ कहती हैं कि जो फैसला आया है इससे दलित और वंचितों के हकों की जो दावेदारी है वह कमजोर होगी।
Very disappointed with the Supreme Court judgment on the uh, EWS category, uh, EWS um, reservation. Uh, we all know that reservation and affirmative action in this country, uh, as per the constitution, was brought in because to undo uh, the historical injustice that has happened to Dalits uh, and Adivasis in this country. We all know that even though uh, Dalits and uh, communities uh, of um, indigenous and Dalit population if were um, will uh, even though they attain economic status, will continue to face discrimination despite their economic status. We have several case stories to show this and how discrimination continues just because you're a Dalit. So this judgment does not make sense at all, but it's also a judgment to show that eventually they're also looking at progressive legislations and laws and to um, and to uh, look at how uh, reservation and affirmative action can be removed totally.
दोस्तों, एक बात और मैं आपके साथ बहुत साफ-साफ कहना चाहूंगी कि आरक्षण पर जब भी बहस चलती है, चाहे देश की संसद में चले, विधानसभाओं में चले, चाहे अदालतों में चले, चाहे न्यूज रूम में चले, या फिर यूनिवर्सिटी कॉलेजेस में चले, या फिर हमारे घर में चले, तो एक तबका बहुत मुखर होता है, यह बताने के लिए उतारू होता है कि आज़ादी के 75 साल हो गए हैं, सब कुछ ठीक हो गया है, आज की तारीख में कहीं भी जातिगत उत्पीड़न नहीं है, यानी आरक्षण की कोई जरूरत नहीं है। आरक्षण जो लोग ले रहे हैं दरअसल वह बाकी लोगों के हिस्से में बंटमारी कर रहे हैं। इस पर बहुत लंबी बहस हो सकती है, लेकिन बस दो घटनाक्रम आपके साथ साझा करूंगी। यह खबर बस अभी आई है। उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर में अलीगढ़ जिले में 25 साल के दलित युवक को सिर्फ इसलिए पीट पीट कर मार डाला गया क्योंकि उसने एक बाग से अमरूद चुरा लिए थे, तोड़कर खा लिए थे। यह है इस देश का जातिवादी स्ट्रक्चर। इसी के साथ साथ देखिए ये खबर, बहुत कम लोगों को पता होगा या सरकारें तो देखने सुनने को तैयार नहीं हैं कि इस देश में पिछले 178 दिन, 178 दिनों से एक अभियान चल रहा है। यह अभियान सिर्फ एक बात कह रहा है, स्टॉप किलिंग अस, यानी सीवर और सेप्टिक टैंक में जो हत्याएं हो रही हैं भारतीय नागरिकों की, जिसमें अधिसंख्य बहुसंख्य दलित समाज से आते हैं, वह बंद होनी चाहिए। अब आप बताइए कि जो लोग कहते हैं कि इस देश में आरक्षण की ज़रूरत नहीं है और इन तमाम कामों में जो सौ फीसदी दलितों को आरक्षण दे रखा है, हमारी गंदी बजबजाती जाति व्यवस्था ने, उसके बारे में ना कोर्ट को पता है और ना ही नेता इस पे बात करने को तैयार होते हैं। बस आपसे अपील ये है कि आरक्षण पे जो बहस छिड़ रही है, इसमें चर्चा लेने से पहले, शामिल होने से पहले देश के वर्तमान हालात में नजर दौड़ाना बेहद जरूरी है। छह साल पहले जो मास्टर स्ट्रोक था, शायद आपको याद हो, छह साल पहले आठ नवंबर को रात आठ बजे 2016 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने मास्टर स्ट्रोक किया था नोटबंदी का। और यह नोटबंदी जो पूरी की पूरी अर्थव्यवस्था को डुबा दी थी, जिस तरह से इसने ऑर्गेनाइज सेक्टर यानी संगठित क्षेत्र और असंगठित क्षेत्रों के लोगों को बर्बाद किया था, इसकी कहानी तो अलग ही है। आज जब हम बात कर रहे हैं छह साल बाद, तब देखिए कि जो सबसे बड़ा दावा था कि यह करप्शन को कम कर देगी, कैशलेस इकोनॉमी का दावा हुआ था जहां नोटों की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। मोदी जी देखिए, इस देश में तब से लेकर अभी तक बहत्तर फीसदी ज्यादा नोट हमारी इकोनॉमी में चल रहे हैं और यह बता रहा है कि जो आपका मास्टर स्ट्रोक था वह कितना खोखला ही नहीं, कितना जन विरोधी था। क्योंकि हम सबको यह याद करना बेहद जरूरी है कि नोटबंदी जिस नाम पर हुई थी, जिस भ्रष्टाचार को खत्म करने का दावा किया गया था, वह भ्रष्टाचार हमने मोदी जी आपके गुजरात में अभी-अभी देखा है। मोरबी पुल जो टूटा, जो झूला पुल टूटा, उसके तमाम आंकड़े जो सामने आए हैं उससे पता चल रहा है कि करोड़ों रुपए में से कुछ हजार रुपए, महज कुछ हजार रुपए खर्च किए गए उस पुल को बनाने के लिए। यह जो घोषित भ्रष्टाचार है, यह सिर्फ यही नहीं, देश के तमाम हाईवेज में दिखाई दे रहा है, जो उद्घाटन करने के कुछ ही दिनों बाद टूट जा रहे हैं। सवाल यह है कि ये जो नकद बरस रहा है, चुनावी मौसम है और एक के बाद एक खबरें जो आ रही हैं पूरे देश भर से, जहां चुनाव हो रहे हैं वहां सबको दिखाई दे रहा है कि नोटों की बरसात कैसे भाजपा कर रही है, विधायक कैसे खरीदे जा रहे हैं, करोड़ों रुपए कैश में लेन देन किया जा रहा है।
तेलंगाना सरकार को गिराने के लिए जो ऑपरेशन लोटस हुआ, उसमें भी जो डीलिंग थी वह कैश में थी। अब आप सोचिए कि यह जो करोड़ों रुपए हैं, ये जो कैशलेस इकॉनमी का आपका दावा था, जिसके तहत आपने छह साल पहले इस देश की अर्थव्यवस्था को ऐसे रसातल में डाला कि आज तक अर्थव्यवस्था वापस अपने गियर में नहीं आ पाई है, इसकी जवाबदेही और जिम्मेदारी आपकी चुनावी भाषणों में तो नहीं दिख रही है, लेकिन एक बात बहुत साफ हो गई है कि जिनको फायदा होना था मोदी जी, उनको फायदा हो गया है। मोरबी में कौन लोग मरे यह पूरा देश और पूरी दुनिया देख चुकी है। चलते चलते दो जरूरी खबरों का जिक्र आपके साथ करूंगी। पहली खबर जम्मू कश्मीर से आई है। उसी जम्मू कश्मीर से जहां की अच्छी अच्छी फोटो इस समय हमारे आपके बीच मीडिया के जरिए, सोशल मीडिया के जरिए साझा हो रही है। बताया जा रहा है कि दिन बहुत नॉर्मल हो गए हैं। यहां पर ये जो खबर है जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही है, यह 777 लोगों की जीवन से जुड़ी हुई खबर है। 777 ये लोग पेलेट गन से घायल हुए थे और इनमें से 80 फीसदी लोगों की आंखों की रोशनी आंशिक तौर पर चली गई है। हम सब, हम सबको यह याद रखना जरूरी है कि कश्मीर में जिस बड़े पैमाने पर पेलेट गन का इस्तेमाल होता है, जिसका शिकार अक्सर बच्चे और नौजवान होते हैं, उनकी आंखें किस तरह से चली जाती हैं, रोशनी चली जाती है, दुनिया बंद सी हो जाती है, इस पर चर्चा बहुत कम होती है। यह ज़रूरी अध्ययन हमारे बीच, हमारे सामने आया है इंडियन जर्नल ऑफ ऑप्थेल्मोलॉजी के जरिए, और उन्होंने जो सिफारिश की है, शायद अगर वह हमारे हुक्मरानों तक पहुंचे तो इस तरह से अंधकार नौजवानों के जीवन में ना आए। इन्होंने सख्त रूप में कहा है कि पेलेट गन का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं होना चाहिए। और दूसरा डेवलपमेंट उत्तर प्रदेश के आज़मगढ़ से है। यहां करीब 670 एकड़ जमीन अधिग्रहित करके, उस पर कब्जा करके मंदूरू हवाई पट्टी का निर्माण करने, एक अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बनाने की तैयारी चल रही है। इसके लिए 8 गांवों की जमीन पर अधिग्रहण करना है। तकरीबन 10,000 लोग इससे प्रभावित होंगे। यहां पर रहने वाले किसान, यहां पर रहने वाले लोग इसका कड़ा विरोध कर रहे हैं। उनका कहना है कि ये बेहद उपजाऊ जमीन है और यहां से कुछ ही किलोमीटर दूर हवाई अड्डे हैं। ऐसे में यहाँ के निवासी चाहते हैं कि इस पूरे अधिग्रहण को, इस पूरी स्कीम को रद्द कर दिया जाए। इस अधिग्रहण और इस परियोजना के खिलाफ जो संघर्ष चल रहा है उसमें गांव के लोग तो शामिल ही हैं। वहां पर सामाजिक और राजनीतिक कार्यकर्ता राजीव यादव ने कमान संभाल रखी है। उनके साथ जुड़े हैं संदीप पांडे, अरुंधति धुरु और किसान नेता गुरुनाम चंडूरी। दोस्तों, बहुत जरूरी है कि जब नफरत चारों तरफ फैल रही हो तब बुनियादी मुद्दों पर हमारा और आपका ध्यान बना रहे, ताकि न नोटबंदी जैसा मास्टर स्ट्रोक इस तरह से देश को डुबोए और अंत में खोखला साबित हो, और ना ही आरक्षण के नाम पर बिना वजह नफरत हमारे चारों तरफ फैलाई जाए। शुक्रिया।